नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे चैनल ram techno में। आज हम लोग देखेंगे दोस्तों कि डिवाइस Drive defragment क्या होता है, laptop या PC आपकी स्लो हो चुकी है तो उसको फास्ट कैसे करना है दोस्तों, और जो हमारी Hard Disk की जो लाइफ कैसे बढ़ेगी दोस्तों, क्या चीज़ करने से आपकी लाइफ बढ़ती है Hard Disk की, तो वो चीज़ आज देखेंगे दोस्तों। आज वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि मैं laptop, मोबाइल और इंटरनेट के रिलेटेड मैं वीडियो लाता रहता हूं, तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे दोस्तों, इनसे हमारा मोटिवेशन होता है दोस्तों। तो आज हम लोग देखेंगे डिवाइस defragment क्या होता है। सबसे पहले इसको जान लेते हैं दोस्तों। जैसे हमारे laptop में या PC में जो Hard Disk डली रहती है वो Hard Disk कैसे वर्क करता है दोस्तों, इसको पहले समझना होगा दोस्तों। तो जैसे Hard Disk जैसे हमारी पाँच सौ जी बी की है या जितने भी जी बी की है, तो वो क्या करता है कि स्टेप बाय स्टेप राइट करता है। सपोज एक डेटा आपने जो Hard Disk हमारी पूरी क्लीन है और क्लीन के बाद में हमने क्या करा कि राइट करना, डेटा राइट करना शुरू करा, तो वो एक डेटा राइट होगा, उसके बाद में दूसरी डेटा राइट होगा, उसके बाद में तीसरा डेटा राइट होगा। अब सपोज बीच वाले जो दूसरा वाला डेटा जो है उसको आपने डिलीट कर दिया, तो वो वाला स्पेस खाली हो जाता है, वो वाला स्पेस खाली हो जाता है। और फिर आप फिर से डेटा यदि वहाँ पे मान लीजिए सपोज बीच वाला जो फाइल आपने डिलीट करा तो वो मान लीजिए कि दस एम बी की थी और दोबारा उस आपने फाइल राइट करा है तो वो जो है मान लीजिए बीस एम बी की है, तो क्या करता है दोस्तों कि सबसे पहले जो छोटा वाला जो पार्ट टू जैसे डिलीट किए थे आप दस एम बी वाला फाइल, तो वो जो बीस एम बी का फाइल जो आप राइट करने जा रहे हैं उसको दो टुकड़ों में PC अपने आप अंदर अंदर बांट देता है दोस्तों। वो क्या करेगा कि उस वाले टुकड़े में जिसमें कि आपने दस एम बी का पहले फाइल डिलीट करा है उस जगह पे दस एम बी साइज़ को रखेगा और बाकी साइज़ जो है बाद में रखेगा। तो ऐसे कर करके Hard Disk राइट का कैपेसिटी प्रक्रिया चलता रहता है दोस्तों। तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है दोस्तों कि सपोज हमारी Hard Disk काफ़ी सालों से कितने सारे फाइल्स PC में रहते हैं आपको पता ही होगा दोस्तों। तो क्या होता है कि पूरी Hard Disk हमारी फुल हो जाती है। फुल हो जाने के बाद में बीच से कहीं भी कोई सा भी फाइल डिलीट करा, फिर से आपने राइट कर रहे हैं, तो एक्चुअली क्या हो जाता है कि कहीं पे डेटा पूरे Hard Disk के अंदर में कहीं पे राइट किया हुआ डेटा है, कहीं पे नहीं है, कहीं पे है, कहीं नहीं है। तो क्या हो जाता है कि पूरा पूरा आपका जो है Hard Disk जो है इसी तरह का, मतलब एक जगह पे किनारे से स्टार्टिंग से एक किनारे तक वैसा एक साथ नहीं रहता है दोस्तों। तो उसी को एक साथ करने की प्रक्रिया को defragment कहते हैं। जो Hard Disk वैसे हो जाती है जो कि यूज करते करते ऑब्वियसली हो जाता है फाइल डिलीट और एडिट होते होते, तो फ़ाइल defrag जब हो जाए, फाइल Drive जब फ्रैगमेंट हो जाती है तो उसको defragment करना पड़ता है दोस्तों। तो defragment कैसे करते हैं उसको देखते हैं दोस्तों। तो इसको, इसके लिए जाना होगा, जैसे हमारी ये Hard Disk है, इसके राइट क्लिक करेंगे दोस्तों, इसके प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे और प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे टूल्स में चले जाएंगे। टूल्स में जाने के बाद यहाँ पे देखेंगे दोस्तों optimise and defragment drive, यहाँ पे बस यही करना है दोस्तों, हमारी ऑप्टिमाइज हो जाएगी इससे Hard Disk और defragment हो जाएगी, जो टुकड़े टुकड़े में जो डेटा है वो एक साथ इकट्ठे एक साइड में हो जाएगा। इससे हमारी लाइफ भी बढ़ती है और जो हमारा PC जो होता है वो छोटे छोटे पार्ट्स के लिए आपको Hard Disk का जो उसका जो सेंसर जो मूव करना पड़ता था, जैसे छोटी सी फाइल आपकी थोड़ी सी दूरी में है तो वो फाइल मूव कर रीड करने के लिए जो सेंसर मूव करता है तो मूव करने में टाइम लगती है, इस कारण से हमें डेटा स्लो मिलता है, वो आपका झंझट ख़त्म हो जाएगा दोस्तों। तो फाइल ईजिली ज़्यादा फास्ट आपका Hard Disk रीड कर पाएगा और इससे उसकी लाइफ भी बढ़ेगी। तो फाइल ज़्यादा रीड जल्दी से रीड कर पाएगा, तो इससे आपकी laptop या PC की हार्ड स्पीड भी बढ़ जाएगी ऑन होने की, या फिर ये मतलब यूज करने में आपकी स्पीड बढ़ा हुआ महसूस होगा दोस्तों। तो आप इसको ये वाली देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे हमने टूल्स में जाके defragment में ओपन कर रखा है। तो इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको ऑप्टिमाइज़ करेंगे दोस्तों। ऑप्टिमाइज़ देखिए हमारा ये हो रहा है दोस्तों थर्टी परसेंट, थर्टी टू ये एनालाइज्ड हो रहा है पहले, उसके बाद defrag भी होगा दोस्तों। देखिए अब pass one relocated thirty seven percent, बस ऐसे जीरो से हंड्रेड तक होगा सर, कई बार होगा इसमें, तो इसको होने देना है पूरी प्रक्रिया को। पास थ्री जीरो परसेंट रिलोकेटेड, तो थोड़ा सा इसमें टाइम लगने वाला है दोस्तों, तो वीडियो को हम पॉज कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। देखेंगे दोस्तों ये प्रक्रिया हमारी लगातार जारी है, तो आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे दोस्तों, इसी तरह के मैं वीडियो लाता रहता हूँ। इसके अलावा एक और काम कर लेंगे दोस्तों, शेड्यूल ऑप्टिमाइजेशन को आप ज़रूर ऑन कर लेंगे दोस्तों। इससे क्या होता है कि आपको ये बार-बार ये अपनी प्रक्रिया जो है मैनुअली ना करना पड़े, ऑटोमेटिकली ये होता रहे। इसके लिए जो है आपका ये टर्न ऑन कर दीजिएगा यहाँ पे, और टर्न ऑन करके इसको जो है अपना फ्रीक्वेंसी जो है आप चूज कर सकते हैं, डेली, वीकली और मंथली, जैसा आपका laptop या PC यूज होता है उसके आधार पर आप खुद चूज सकते हैं दोस्तों। Increase the task priority, the successive schedule run are missed, ये आप टिक कर लेंगे दोस्तों इससे और इसको ओके कर लेंगे। ये हमारा ऑन हो चुका है, तो ये कंप्लीट होने तक वेट कर लेंगे दोस्तों, तब तक वीडियो को देखेंगे दोस्तों।
हाँ तो पॉज कर।
हमारा ये हो चुका है, हंड्रेड परसेंट ये हो चुका है defragment. तो इसके बाद हम इसको भी ऑन कर चुके हैं दोस्तों, शेड्यूल ऑप्टिमाइजेशन अपने आप इसमें वीकली जो है अपने आप ऑप्टिमाइज हो जाएगा दोस्तों। तो ये हमारा हो चुका है दोस्तों, डिवाइस defragment यही चीज़ होता है। और हमारा जो है PC आपको ज़्यादा पहले से ज़्यादा आपको फास्ट महसूस करेंगे और आपकी जो Hard Disk की लाइफ है वो आपकी बढ़ जाएगी दोस्तों। तो इस तरह से ये वाली आज एक ट्रिक थी दोस्तों, इसके बारे में आज डिवाइस defragment के बारे में जाने। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके बताएंगे दोस्तों, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे दोस्तों। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। वापस लौटेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।